सो है गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे रतन इंडिया पावर लिमिटेड को लेकर। रतन इंडिया पावर में आपने देखा होगा अभी पीछे स्टॉक में नॉन स्टॉप करेक्शन चल रही थी, ठीक है। और 21 तारीख को एक अपडेट भी दिया था कंपनी ने कि उन्होंने जो अभी दो सौ इकसठ करोड़ के आसपास जो कोटक बैंक है उसका जो डेप्ट है वो पे किया है। तो ऐसे में अच्छी खबर तो है भी, देखो कोटक बैंक से जो लोन लिया था वो ये कंपनी धीरे धीरे पे कर रही है। और इन सबको देखते हुए जो स्टॉक में थोड़े बहुत पॉजिटिव संकेत आने थे, लेकिन आप लोग देखोगे फिर भी स्टॉक ये डीप गया, ठीक है। 21 तारीख को भी स्टॉक टूटा और मार्केट टाइम में वो खबर आई थी। फिर 22 तारीख को भी स्टॉक में जो अभी करेक्शन देखने को मिली। आज 23 तारीख को सुबह स्टॉक ओपन हुआ एलसी के साथ, उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक में ये तेजी बनी है और ये स्टॉक ऊपर में आप लोग देखोगे उन्नीस साठ के भाव में, नौ रुपये साठ पैसे के भाव में अभी तो है और ये नौ पैंसठ तक भी गया है। तो स्टॉक में काफ़ी शानदार रैली बनी, जो इसके पीछे का रीजन क्या है, हाई वॉल्यूम। और हाई वॉल्यूम क्यों आई है वो भी आपको दिखाएंगे। तेईस करोड़ चालीस लाख की वॉल्यूम आई है। तो चलिए आपको दिखाते हुए सबसे पहले आखिरकार स्टॉक में तेजी क्यों बनी है, कहीं कोई बड़ा ऑपरेटर गेम तो नहीं है फिर से, तो आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे रतन इंडिया पावर लिमिटेड के अंदर जो आज इंट्राडे में लार्ज डील हुई है, जो बल्क डील हुई है, वो यहाँ पर डाटा हमें देखने को मिला है। और इसी को देखते हुए आप लोग समझ जाओगे कि स्टॉक में क्यों तेजी बनी है, ठीक है। और इसके साथ साथ आप एक चीज़ और नोट करोगे कि आपने स्टॉक के अंदर जो करेक्शन देखी है, ठीक है, ग्यारह रुपये दस पैसे से स्टॉक ने टूटना स्टार्ट किया और नीचे में आज भी स्टॉक में एलसी लगा, तो लगभग 20 से 25% के करीब जो है वो स्टॉक टूटा ऊपर के भाव से, ठीक है। और यही सबसे बड़ा कारण है 20% के करीब गिरावट के बाद स्टॉक का फिर से उठना, यानी कि बड़े प्लेयरों की हमें इस करेक्शन में फिर से बाइंग देखने को मिली है। और जो निवेशक हाई लेवल से फंस गए थे स्टॉक के अंदर ग्यारह रुपये ऊपर में या फिर दस रुपये के ऊपर में, तो वो क्या करेंगे, वो तो स्टॉक को सेलिंग के लिए लगा रहे थे, लेकिन जैसे स्टॉक में तेजी बनी उन्हें अपना लॉस Cover होते हुए नजर आया तो उन्होंने अपने ऑर्डर भी हटाए और, और भी बाइंग के लिए गया है। तो इस प्रकार इसमें जो ना अभी जो बाय प्रेशर है वो नीचे के रेट से इंक्रीज हुआ है और यही सबसे बड़ा कारण है। और यहाँ पर देख भी सकते हो अभी बिग बल्क डील स्टॉक में होते हुए नजर आ रही है। और जो ये बड़ी ज़्यादा जो डीलें हुई हैं वो इसके लोअर प्राइस पर हुई है, ठीक है। जब एलसी लगा था ना वहां पर आप लोग देखोगे इसके अंदर जो ना अभी बड़ी बड़ी डीलें हुई है, जिसके बदौलत स्टॉक आपको जो ना अभी ये अप जाते हुए नजर आए। और आज ही के दिन के अभी ये जो सारी की सारी डील है ना एनएससी बीएससी दोनों के अंदर हमें जो ना अभी ये देखने को मिले, खुद भी देख सकते हो, ठीक है, एनएससी बीएससी दोनों एक्सचेंजेज में। तो चलिए आपको दिखाते हुए जो लार्ज डील है सुबह सुबह हुई, जिसके चलते स्टॉक आपको जो ना अभी अप आते हुए नजर आया है। और सबसे बड़ा कारण भी आज का ये लार्ज डील है जिसकी वजह से स्टॉक में ये रैली बनते हुए नजर आई है। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भी सुबह सुबह जब स्टॉक नीचे में गया आठ अस्सी, आठ पिचासी, आठ पिचानवे, उस भाव में आप लोग देखोगे आठ पिचासी जो इसका लोअर प्राइस लिमिट है वहाँ पर देखोगे बावन लाख बयासी हज़ार की डील आई। एकदम से इतना हैवी क्वांटिटी में अगर माल उठेगा तो खुद भी समझदार हो अभी स्टॉक में क्यों नहीं रैली बनेगी। और अभी के टाइम नौ रुपये प्लस आ गया है, अट्ठाईस करोड़ बयासी लाख बीस, सॉरी अट्ठाईस करोड़ नहीं है भाई, अट्ठाईस लाख बयासी हज़ार, ठीक। और यहाँ पर बीस लाख छब्बीस हज़ार। तो ये जो बड़ी बड़ी डीलें हुई है इन्हीं की बदौलत स्टॉक में जो ना अभी आप लोग देखोगे ये रैली बनते हुए नजर आई। तो यहाँ से देखोगे भी तेईस तारीख सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट से लेकर स्टार्ट हुई डीले और उसके बाद जो स्टॉक है वो नॉन स्टॉप आपको जो है अभी ये तेजी दिखाते हुए नजर आया है। तो ये जो लार्ज डील हुई ना जहाँ पर बयालीस बयालीस लाख है और पंद्रह पंद्रह लाख है, साढ़े पंद्रह लाख, इतनी हैवी क्वान्टिटी में जो माल उठाया गया है ग्यारह लाख, ठीक है, यहाँ पर देखोगे फिर चालीस लाख के करीब है। तो इतनी हैवी क्वान्टिटी में अगर बल्क डीलें होंगी तो स्टॉक में जाहिर सी बात है रैली बनेगी अट्ठाईस अट्ठाईस लाख। तो अब ऊपर के भाव से आप लोग देखो अगर ये आहिस्ता आहिस्ता निकालना भी स्टार्ट करते तो भी कोई इनको दिक्कत नहीं है, और ये ऊपर के भाव में आराम आराम से निकाल भी रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। आठ अस्सी आठ पिचासी के आसपास से आप लोगों ने देखा होगा कितनी बड़ी बड़ी लार्ज डीलें हुई हैं और उन्हीं की बदौलत स्टॉक में ये एकदम से पंप आया है, ठीक है। तो पंप एंड डंप स्टॉक में अभी भी चल रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अभी जो कंपनी के रिगार्डिंग एक अपडेट देखने को मिले वो आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सीएनबीसी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ये अपडेट हमें देखने को मिली है। वैसे तो मैं आपको इसके बारे में पहले भी बता चुका हूँ, 21 तारीख को कंपनी ने अनाउंस किया था कि इन्होंने दो सौ इकसठ करोड़ के आसपास अपना जो डेप्ट है वो कम करने के बारे में बोला, कुछ हिस्सा जो अभी पे कर दिया 179 करोड़ के आसपास और 85 करोड़ के आसपास जो इन्होंने पुनर्भुगतान के लिए या फिर आप लोग देखोगे रीपेमेंट्स के लिए शेड्यूल तैयार किया है। तो इसी को लेकर स्टॉक फोकस में था। 21 नवंबर की वजह से तो खबर है ये, ठीक है, लेकिन खबर ये बिल्कुल पॉजिटिव है। दो सौ इकसठ करोड़ के आसपास जो अभी कोटक बैंक का इन्होंने जो लोन है वो पेमेंट इसकी की है, लेकिन फिर भी आप लोग देखोगे स्टॉक में गिरावट बनी थी 21 तारीख को भी 22 तारीख को भी, ठीक है, पाँच पाँच परसेंट के लोअर सर्किट में स्टॉक लॉक होते हुए नजर आया। और अभी के टाइम जो इसका आउटस्टैंडिंग डेप्ट रह चुका है वो लगभग आप लोग देखो आठ सौ इकसठ करोड़ है, जो ये कंपनी जल्द से जल्द पे कर देगी। 179 करोड़ तो इन्होंने जो अभी प्री पेमेंट किया है और 85 करोड़ का आप लोग देखोगे जो अभी इन्होंने स्टॉक एक्सचेंज फाइलिंग में बताया है कि शेड्यूल तैयार किया है पेमेंट्स रीपेमेंट्स के लिए। तो ये अपडेट्स थी। तो यहाँ पर देखो भाई, जिस भी निवेशक की होल्डिंग है या फिर देखो जिन्होंने खरीदा है आज के दिन, तो नीचे में सपोर्ट पकड़ के चलिए भाई, ठीक है। इसका जो अपर सर्किट का जो या फिर लोअर सर्किट का जो हाफ है या फिर अपर सर्किट पाँच परसेंट भागा हुआ है, यहाँ पर आप नौ बीस के आसपास का सपोर्ट पकड़ के चल सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। जिस प्रकार से स्टॉक में अचानक से तेजी बनी है उसी प्रकार से अगर बड़े प्लेयर निकले तो एलसी भी लग सकता है, ये भी ध्यान रखना है। Thank you for watching the video.